नमस्कार वीटी नूज बिहार देख रहे हैं आप और मैं हूँ गुलसन कुमार परतीवा की पूछ सब जगा होती है और परतीवा अगर आपके अंदर है तो आप कहीं भी दिखाई पर जाएंगे हमारे साथ जो अभी हैं वो सत्रंज के बहुत अच्छे खिला रही हैं वो अभी ने के छेतर में भी अच्छा नाम कमा चुके हैं और 26 जनवरी को दिल्ली में राष्टपती को सलामी देने जाएंगे हमारे साथ बेगूसराय के लाल राहुल कुमार है हम इसे बात करेंगे सबसे पहले बदाई हो आप दिल्ली जा रहे हैं परेड में बिलकुल इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मैं आपके चैनल के माध्यम से पूरे बेगूसराय के लोगों का धन्यवाद करना चाहता हूं क्योंकि मेरे चैन के बा पूरे देश से लोग जाते हैं जी पूरे देश से और एनसे स्वेम सेवक के रूप में 200 स्वेम सेवकों का चैन किया जाता है जिन में से कुल 148 स्वेम सेवक ही उस राजपत पे परेड करते हैं और राश्टपती को सलामी देते हैं और तिरंगे को सलामी देते हैं दो साव से जो रिष्ट बचे हैं उनको ट्रेनिंग के सब्वेमें अगर कोई गल्ती हो तो निकाल जा जाता है। निकाला नहीं जाता है। उन लोगों को भी अलग-अलग छेतर बांटे जाते हैं। अणे से कुछ ऐसे लोग होते हैं जो सांस्कृतिक छेतर में अबद होते ह। उनको उनके लिए भी रखा जाते है। जो ॐश्विद्याले में जो ॐशिविड्याले में भेजते हैं। और विश्विद्याले में भी सारेरिक और सांस्कृतिक चैन के तहट उसका चैन पुर्वगंतंतर दिवस चैन सिविर के लिए किया जाता है। मिथला विश्विद्याले से मेरा चैन किया गया और एक लरकी जो की समस्तिपूर के मोहनपूर जी अमार्डी कॉले से है उसका चैन किया गया। डेल ही में वहाँ पर ट्रेनिंग पोड़ पर दिया जाएगा। तो कैसा महसूस हो रहा है? प्रधान मंत्री से मिलना। मतलब जुते घीज जाते हैं लोगों को मिलने के लिए कि किस माध्यम से हम उनसे मिला जाए। जो की हमारे गांधी जी के जन्म सताबदी वर्ड्स पे इसका गठन किया गया था। और उन्ही के जन्म सताबदी वर्ड्स पे गठन करने के पश्चात इसका समाज में रास्ट की शेवा करने के लिए स्वयम सेव को अस्थापना किया गया था। पूरे देश के यवाओ के स्वयम को एकठा किया गया था। जैसा कि आप देखते हों कि इसके पूर न्सेसी का सपना हुआ। तो न्सेसी के अस्थापना के बाद देखा गया था कि न्सेसी तो देश की रक्षा के लिए किया गया। तो राष्ट की सेवा के लिए ऐसे संगठन का निर्मान किया जाए कि भविश्य में अगर ऐसी आपदाये देश पे पड़ी तो ये स्वयम सेवक बढ़ चड़ के हिस्सा ले जैसा कि अभी एनसेस के स्वयम सेवक इस कोरोना के महामारी में बढ़ चड़ कर हिस्सा लिए और म परणि की बात में हमारे देश के माननी प्रधानमंत्री ने अपने इस बात का में जिक्र भी क्या क्या कि देश में 40 लाग स्वयम सेवक कोरोना महामारी में बढ़ चड़ कर देश की साहता के लिए देश के सामने आये और लोगों की साहता किया बेगुसर ऐसे पहले आप हो और NSS की प्रोग्राम ऑफिसर डॉक्टर सहर अफ्रोज में उन्होंने पता है कि इसके पुर्व 2013 में एक आदर्स नाम की लड़के का चैन हुआ था जो कि साइद पहला लड़का था उसके बाद सात वर्सों तक बीच में यह समय खाली रहा क्योंकि किसी का चैन नहीं हो पा हाता था लेकिन इस मैना चैन किया गया के लिए और बीःफ्षाय का हर्स की बात है और में भी खेलता हूं अभी नइभी करता हूं आकाश गंगा रंग चोपाल एसोसियेशन बरोनी एक संस्था है जो रंग कर में पूरे भारत में एक अपना स्थान बना चुकी है रास्ट्री अस्तर पे उसी संस्था के तहत मैं देश के कई हिसों में जाकर अब बरे-बरे मंचों पे रास्ट्रे नाट के महसों में अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन कर चुका हूं जिसके तहत मैं बहुत ज्यादा लोगों से बराई भी पराप्त कर चुका हूं को ये अभने के छेत्र में हाथ तारिफ और उसके अलावा मैं UGC के तहत जो पूरे भारत में यूथ फेस्टिवल का आयोजन होता है उसके तहत मैं All kyse historia फेड़ इंटर उनिवर्सटि और इंटर उनिवर्सटिएक बाद मिठला उनिवर्सटिक का प्रतिय। मैं पिछले साल में कीया था यो कि मैं खेलने के लिए उनिवर्सटी वार औरिसा गयाました तो इसके अलावा भी कुछ जुड़ा हुआ हूँ थोड़ा बहुत पॉलिटिक्स से भी जुड़ा हूँ जैसा कि आप मुझे जानते हूं कि मैं एवीपी से जुड़ा हुआ हूँ तो यह सर चीज़ चलती रहती है कितने थीटर किये हैं आप अभी तक कितने पले किये हैं और वह काउंट तो उतना या लेकिल अपश्च पारॉक्स 20-25 कर चुका हूं आगे का क्या पलान ही आगे का फ्लान है कि कुछ कहते हैं कि मझील मिले या ना मिले मुझे इसका कोई गम नहीं मंझीलों के जुस्त जो में मेरा कारवा तो है मेरा का इपो बस लगे हुय है कुछ एक ड्रीम को लेकर इसको ल आशिर्वाज से बड़े भाई से बड़े बुजरुक से कॉलेज के प्रध्यापक से सिख्छक से जो मेरे आदर्च है हमारे डॉक्टर कुंदन भीया जो साइकिल प्रसंडेक को लेकर एक मुहीम लगातार विगत अनवरत कहीं वर्सों से लगातार कर रहे हैं उन सभी इसला से बिहार का आवाज को वहां बुलंद करने का कारे करूंगा धन्यवाद